हाय एवरीवन, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? सो, आप लोगों को वेलकम करती हूँ हमारी चैनल Fusion Ananya में। और Fusion Ananya जो है वो एक डेली ब्लॉग चैनल है, बट आज मैं एक नया कैटेगरी ऐड करने वाली हूँ इस चैनल में और इसका नाम है आवर हेल्थ। और आवर हेल्थ में हम लोग बातें करेंगे हेल्दी लाइफस्टाइल के ऊपर। सो, आज का जो वीडियो है ये है पहला है हमारी इस कैटेगरी का और इसका जो टाइटल है आप लोगों को पता चल गया है और वो है क्या योगा प्रैक्टिस सेफ है ड्यूरिंग pregnancy, क्या pregnancy के टाइम पे हम लोग योगा आसनास कर सकते हैं, इसके ऊपर। सो, इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं थोड़ा बहुत बताना चाहूँगी अपने बारे में कि मैं कौन हूँ। मैं हूँ अनन्या और मैं एक सर्टिफाइड योगा टीचर हूँ और मैं सर्टिफिकेशन मुझे मिला है दो हज़ार सत्रह को और मुझे आ, तीन साल की अच्छी खासी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन एक्सपीरियंस है। सो लेट्स स्टार्ट. जो टीचर हूँ उसी के हिसाब से आ, मुझे बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है या मुझे क्वेश्चन आता भी है कि योगा आसना जो है बा योगा प्रैक्टिस जो है यो pregnancy के दौरान सेफ है क्या नहीं सेफ है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, योगा आसनास के बेनिफिट क्या है, बा हम लोग फिजिकल एक्टिविटी करेंगे क्या नहीं करेंगे और कौन से आसनास कर सकते क्या नहीं कर सकते, ऐसे बहुत सारे सवाल पूछा जाता है। तो मेन टॉपिक पे आने के पहले आप लोग मेरा कुछ वीडियोस और फोटोज़ देखो। जब मैं प्रेग्नेंट थी उस टाइम पे मैं योगा आसनास करती थी, योगा प्रैक्टिस करती थी, तो उसका कुछ वीडियोस एंड फोटोज़ आप लोग देख सकती हो, मैं शेयर कर रही हूँ, देखिए। सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है कि जो यस योगा आसनास जो है व योगा प्रैक्टिस जो है वो बहुत ही सेफ है आपकी pregnancy के दौरान। बट मैं ये योगा आसनास व योगा प्रैक्टिस जब करती थी तो मुझे तीन रूल जो था वो मैं फॉलो करती थी, जिसकी वजह से मैं अपनी योगा जर्नी ड्यूरिंग pregnancy उस टाइम पे बहुत इंजॉय की थी, मुझे बहुत मज़ा आया था और मैं एनर्जेटिक फील की थी। तो ये तीन रूल जो है आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। सो आप लोग भी आपकी योगा प्रैक्टिस को मज़ेदार बना सकते हो, सेफ बना सकते हो ये तीन रूल को फॉलो करते हुए।
पहला जो रूल है वो है आप अपनी शरीर को पहले जानो। हमारे शरीर को हमसे बेटर और कोई नहीं जान सकता है, कोई भी नहीं। तो जब भी आपको योगासना करना है उसके पहले आप अपने शरीर को जान लो कि आपकी शरीर आपको क्या कह रहा है। कोई भी इश्यू, आपकी इंटरनल प्रॉब्लम या तो आपका बाहरी प्रॉब्लम, कुछ भी प्रॉब्लम हो आपके शरीर आपको बताता है और वही आपको जानना है। मैंने अपना योगासना स्टार्ट की थी एग्जैक्टली थ्री मंथ में। उसके पहले मुझे मेरे शरीर ने अलाउ ही नहीं किया था प्रैक्टिस करने का, क्योंकि उस टाइम पे मेरे शरीर एकदम ढीला पड़ चुका था, मैं बहुत वॉमिट करती थी, मुझे खाना नहीं जाता था, even morning sickness, evening sickness ये होता था। मैं इतना वीक हो चुकी थी स्टार्टिंग की दो महीना कि मैं यहाँ से वहाँ तक चलने के लिए भी मुझे गिनती करना पड़ता था, वन टू थ्री ऐसे गिनती करती थी, उसके बाद वॉक करती थी। तो मेरे शरीर ने मुझे कहा कि आप तैयार नहीं हो, आप आपकी शरीर एकदम आपके साथ देने वाले नहीं, और उस टाइम पे आप जबरदस्ती कुछ करोगे वो आपके लिए हानि हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए पहले आप अपने शरीर को जानो, आपके शरीर क्या कह रहा है। इफ आप रेडी हो, मेरी तरह नहीं है, आप एकदम फाइन हो, फिट हो, आपको लगता है यस, तो आप ट्राई कर सकते हो, आप स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन वो भी थोड़ी थोड़ी करके आपको प्रैक्टिस करना है, एकदम रेसलर नहीं बनना है। उसके बाद भी आप और भी सेफ जाना चाहते हो आपके शरीर के साथ, आपके बेबी के साथ, तो आप अपने डॉक्टर से और आप उनसे एक बार चेकअप कराओ कि आप रेडी हो के नहीं हो, क्योंकि बहुत सारे लेडीज़ को ये प्रॉब्लम होती है कि जब वो लोग प्रेग्नेंट होते हैं तो उसी टाइम पे उनको डायबिटीज़ का इशू होती है, उनका ब्लड प्रेशर की इशू होती है, उनका बीपी के इशू होती है, हीमोग्लोबिन का इशू होता है। तो ये सारे चीज़ आप चेक करा लो अपने डॉक्टर के पास से, उसके बाद आप अपना योगा प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो। ये है आपका point number one. Second rule में हम आते हैं कि नॉलेज। विदाउट नॉलेज आपको जाना ही नहीं चाहिए, क्योंकि योगा प्रैक्टिस जो होता है आप वॉक कर सकते हो, आप साइक थोड़ी बहुत वॉक पे जा सकते हो, थोड़ी बहुत फ्री हैंड एक्सरसाइज करते हो, लेकिन योगा के लिए आपको थोड़ा बहुत नॉलेज ज़रूर जानना चाहिए, क्योंकि विदाउट नॉलेज आप प्रैक्टिस करोगे तो उसमें आपको हानि हो सकता है। जैसे मैं थैंक यू माय गुरुजी, उन्होंने हमें बहुत अच्छा कुछ सिखाए थे हमारे कोर्स में। उन्होंने बताए थे कौन से आसनस करना है, कौन से आसनस नहीं करना है, कौन से आसनस आप कर सकते हो, कैसे ब्रीदिंग लेना है, कौन से प्राणायाम करना है। प्रॉप प्रॉप मतलब हेल्प, जैसे सिक्स मंथ सेवन मंथ में आप प्रैक्टिस कर रहे हो, उस टाइम पे आपकी बॉडी अलाउ नहीं करेगा ज़्यादा बेंड करने के लिए, तो उस टाइम पे बहुत सारे ऐसे प्रॉप होता है, जैसे दीवार के साथ, दीवार को पकड़ के आप प्रैक्टिस कर सकते हो, चेयर के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो, तो ऐसे प्रॉप के साथ कैसे प्रैक्टिस करना है, तो ये नॉलेज आपको पास होना चाहिए, तभी जाके आपकी प्रैक्टिस जो है स्मूथ होगा, सेफ होगा एंड इंजॉयबल होगा। आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप एक चीज़ कर सकते हो, आपके आसपास में जो भी नॉलेजेबल एंड ट्रस्ट योगा टीचर है या योगा ट्रेनर है, उनको आप आ, कॉल कर सकते हो, उनका हेल्प ले ले सकते हो। और आपके पास वो भी नहीं है, आप छोटे से गांव में हो, छोटे से कस्बे में हो एंड टाउन में हो, आपके आसपास में कोई ऐसा योगा टीचर नहीं है जो आपको हेल्प करे, तो आप गूगल कर सकते हो, आप यूट्यूब देख सकते हो। इसमें बेसिक जो प्रैक्टिस है उसका नॉलेज आपको मिल जाएगा और वहीं से आप शुरुआत करें। अब रूल नंबर थर्ड में आते हैं, वो है आपकी लेवल। यस, लेवल भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। हम लोग जब प्रेग्नेंट रहते हैं ना, उस टाइम पे हमारे बॉडी का कंडीशन कुछ अलग रहता है, तो उस टाइम पे हमें एक्सट्रीम स्ट्रेच नहीं करना है, एक्सट्रीम में नहीं जाना है, हमें धीमी गति से प्रैक्टिस को करना चाहिए। धीमी गति से हमें अपना बॉडी को मूव करना है, ठीक है। कोई रेसलिंग नहीं हो रहा है, उसको देख लिया तो मुझे कुछ करना है, ऐसा नहीं। जैसे इंस्टाग्राम में बहुत सारे ऐसे योगा टीचर है जो प्रैक्टिस करते हैं, hand stand, shoulder stand and back bending, बहुत खतरनाक खतरनाक एडवांस प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन वो सारे चीज़ उनके लिए सेफ है, वो काफ़ी साल से वो प्रैक्टिस करते आए हुए हैं, सो वो कॉन्फिडेंट है इसलिए वो करते हैं। लेकिन मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, मैं नहीं कर सकती हूँ, कुछ हो गया तो, इतनी सी चूक हो गया तो, तो क्या हो सकता है, मेरा और मेरे बच्चे की हानि हो सकता है। तो इसी की वजह से आप अपने लेवल को क्रॉस मत कीजिए, ठीक है। सो बस यही चीज़ आपको ध्यान टीचर कहते हैं, वो सब कुछ भी मत करने जाओ।
योगा रखना है।
ये जो प्रैक्टिस है आप खुद के लिए कर रहे हो, अपने लिए कर रहे हो, अपने बेबी के लिए कर रहे हो, तो ये सब झमेले में मत पड़ो, चैलेंजेस लेने का जरूरत नहीं है। Just in light low impact cardio का प्रैक्टिस करो आप, आपका मॉडिफिकेशन सूर्य नमस्कार करो, आप जितना मॉडिफाई कर सकते हो उतना करो, रुक को रुक के प्रैक्टिस करो और ध्यान रखो आपकी breathe in and breathe out के ऊपर। आपको कुछ भी फीलिंग हो रहा है कि आप इससे ज़्यादा स्ट्रेच नहीं कर सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं जा सकते हो, तो वहाँ तक ही आप रुको। यही चीज़ आपको सेफ बनाएगा, आपके प्रैक्टिस को सेफ बनाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यही तीन चीज़ आपको ऑलवेज फॉलो करना है और ये फॉलो करोगे तो आपका योगा प्रैक्टिस ड्यूरिंग pregnancy व pregnancy के दौरान अच्छे से प्रीनेटल प्रैक्टिस बाय योगा आसनास आप इंजॉय कर पाओगे या सारे योगा आसनास का बेनिफिट आप उठा पाओगे, इवन आप नहीं आपके बच्चे भी। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक बाय बाय।